वेलकम बैक ट्रेंट्स वेलकम तु तनिस कोचिंग क्लासे ट्रेंट्स टुड़े आपको मैं बताने जा रहा हूं दोस्तो इसके पहले है और है गोर्ट आपको पता चुका हूं इसके पुराने विडियो में है आप उसे चाहें तो डिस्क्रिप्समें उसका लिंक मिल दोस्तों तो यदि आपको हमारा वीडियो पसंद आता है दोस्तों तो हमारे वीडियो को लाइक शेयर और यदि आप हमारे चैनल पर नए वीवार हैं आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो दोस्तों हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर वहला आइकोन क्टापिक हे ही और एक है। है कि और है थो इस से आप किसी से भी निगेटिव बनाते ह। तो इसके लिए मैंको यूज दिया है है आई एक सबरेस्थ सब्जेक्ट। सा बहुक गदेकि फ्लस नाट द। लगण लम। सेकंड सबजेक्ट प्लएंट और अजट प्लस हेव मास एनी फैस रहाइं ओगा सबजेक। प्लस हेट अबिए है यह state आइएब प्लस निए निए यह पर आको देखना है कि सबजेक्ट आई। वी, यू, दे, एंड प्लूरल अंबर, इन सभी सब्जेक्ट के साथ आपको है या फिर है गॉट का यूच करना है, है का यूच करेंगे, या फिर आप इसके साथ है गॉट से भी सेंटेंस बना सकते हैं, लेकिन रिमेनिंग ओल सब्जेक्ट लाइक ही, शी, एट और एनि लैम के साथ आपको है अबलिक, है गॉट का यूच करके निगेटिव आप बनाते हैं, तो देखते हैं कि इस तरीके से निगेटिव बनाए जाएंगे, सेंटेंस नमबर फास्ट, उनके कोई बच्चे नहीं है, तो यहां पर उनके के लिए, आई जो होगा, आई मिस मेरे या मैं नहीं, वी मिस हम, हमने हमारे, यू, आप, आपके, दे, उनके, दे मिस वे, तो इस तरीके से इसका मिन्स होगे, ही मिन्स वह उसके, शी मिन्स वह और उसके, नेम है तो राम के, शाम के, सीता के, गीता के इस तरीके से यह इसका मिन्स होगा, अब उनके कोई बच्चे नहीं है, जो आप निटेटेट फॉस्ट इस्ट्रेक्टर से हम बनाते हैं तो देके साँप है भी जो हुआ यह है थैन नॉट they have not got they have not got then children उनके बच्चे नहीं है तो sentence बन गया they have not got children second structure का इच करके भी हम इस sentence को बना सकते हैं तो they अब दे के साथ ही जोगा इन सब्जेक्ट के साथ I, V, U, They और लूगर लंबर के साथ आप don't का उच्च करेगे they don't बनेगा they don't have they don't have जब आप इसका negative बनाते हो और don't या doesn't के साथ जब आपको बनाना है तो यहाँ पर have फेक्स है तो sentence बनेगा they don't have any children they don't have any children या आप इसको बोल सकते हो they have no children या आप बना सकते हो they have not got any children यहाँ पर noun children होगा noun के place पर children आ जाएगा यैसे आप sentence बना सकते हो second है उसके पास पैसे रही है तो उसके के लिए आप ही या she कर सकते हैं क्योंकि यहाँ पर क्लिए नहीं किया गए कि वो लड़का है या लड़की तो he had got he had got no money he had got no money इस तरीके से भी आप sentence बना सकते हो या फिर आप चाहें तो इसे दे याँ पर he had he had not got money ऐसा भी आप negative बना सकते हैं या आप चाहें तो he doesn't have any money या फिर आप चाहें तो he had no money he had not got any money इस तरीके से इसे अलग-अलग structure करके किसी भी तरीके से इसको बोलते हैं तो Sam a Hindi meaning देगा next sentence number third मेरे पास फालतू समय नहीं है तो आप बोलेंगे I have no spare time I have no spare time या फिर आप चाहें तो बोल सकते हैं I have I have not got spare time या आप चाहें तो I don't have any spare time इस तरीके से भी आप बोल सकते हैं तो देखते हैं next मार्फ कीजिए मेरे पास खुलने पेसे नहीं है तो sorry क्या बनाएंगे हम sorry मेरे पास खुलने पेसे नहीं है I don't have I don't have any change I don't have any change sorry I don't have any change या फिर sorry I don't have got any change या sorry I have not got change अब किसी भी तरीके से इन इस्ट्रक्चर का इच करके आप इसका निगेटिव बना सकते हैं अब सेंटेंस नंबर ठीट थे मेरे पास कोई तरकीब नहीं है तो आप इसका जब सेंटेंस बनाएंगे तो आपका आजाएगा I have no idea I have no idea आप ऐसा भी बना सकते हैं या फिर I don't have any idea तो भी आपका निगेटिव बन जाएगा या फिर आप बनाते हो I don't have got any idea तो भी आपका चलेगा या फिर I have not got any idea तो भी निगेटिव बन जाएगा तो दोस्तो I think आपको हमारे ये वीडियो पसंद आया होगा और यदि आपको हमारा वीडियो पसंद आया दोस्तो तो हमारे वीडियो को लाइक शेयर और यदि आपने हमारे चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर ले जिससे हमारे द्वारा बनाए जाने वाले प्रत्यक वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक पहले पहले पहुंच सके और ठेंट्स थैंक्स पर वाचिंग इस वीडियो